अच्छा हो फुपी जान आप आ गई, हमें आपकी बहुत याद आ रही थी मुझे भी आप दोनों की बहुत याद आ रही थी, मेरी बच्चिरों बहुत शुक्रिया फुपी जान, अल्ला राजी हो आपसे भाई जान कैसे है अब? बाबा की तब्याद अब भी वैसी ही है हमने बहुत कोशिश की मगर उनमें कोई तब्दीली नहीं आई कई-कई रोज वो कमरे से बाहर नहीं आते, बस कभी-कभी प्यानों बजा लेते हैं अगर हमारे बाबा से हतियाब होते, तो वो सुल्तान होते और हमें आपसे यूँ चुप-चुप कर नहीं मिलना पड़ता फुपी जान खदीजा, कौन टाल सकता है किसमत का लिखा इस बारे में सोचकर खुद को परिशान मत किया करो फुपी जान इस महल से बाहर निकलने के अजादी खाब बन गई है और मुम्किन है कि वो खाब ही रहे आपके अलावा हमें और कोई नहीं समझ सकता अ-अ, ऐसा हर्गिस नहीं है फही में अब्दुलहमीद अक्सर आपके बारे में पूछते रहते हैं यहाँ ना आना उनकी मजबूरी है वो बागें को कोई वज़ा नहीं देना चाहते लेकिन हमारा क्या होगा कभी कोई क्यों नहीं सोचता हमारे लिए यू महल में रहते रहते हमारी शादियां कैसे होंगी अगर हम बाहर ही नहीं जाएंगे तो रिष्टे कैसे आएंगे फूपी जान मैं आप दोनों की परिशानिया समझ रही हूँ बच्चियों इस मुश्किल का हल है मेरे पास वो क्या? साबिका सुल्तान की बेटियों की अच्छी जगा शादी कराना नए सुल्तान की फराइस में शामिल है ये एक राइच कानून है तो क्या शादी के बाद हमें आजादी मुयस्सर हो जाएगी? हाँ बिल्कुल लेकिन फिर आप दोनों यहां कभी नहीं आ सकेंगी यानि अपने बाबा को फिर कभी नहीं देख पाएंगी ये एक शर्थ होती है सनिहा सुल्तान शैजादी नाइमे की जानिब से पेगाम है उन्होंने आपको महल में मदू किया है देखा अगर हमें भी मदू किया जाए तो हम बाहर जा सकते है बिल्कुल दुरस्त कहा मगर इजासत हो तो और सखत पहरे के साथ वो भी उस रास्ते से जो महल के करीब से गुजरता है पर इसे आजादी तो नहीं कहा जा सकता लड़कियों खयाल रखना के यहां मेरी आमत की किसी को इत्तिला ना हो पाए गलती के कोई गुणजाश नहीं है बिल्कुल फिकर मत करें आप इस बात की किसी को कुछ मालूम नहीं होगा बहुत खुब